नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में अक्टूबर में तीन चरणों में विधानसभा चुनाव की तैयारी। झारखंड में विधानसभा चुनाव अक्टूबर में तीन चरणों में कराने की तैयारी चल रही है। इसको लेकर द्वितीय मतदाता सूची के पुनरीक्षण का काम जारी है। मतदाता सूची पुनरीक्षण का काम अगस्त तक पूरा हो जाएगा। झारखंड दौरे के दूसरे दिन गुरुवार को भारत निर्वाचन आयोग के वरीय उप निर्वाचन आयुक्त धर्मेंद्र शर्मा और नितेश व्यास ने सभी जिलों के निर्वाचन पदाधिकारी और मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के साथ रामगढ़ के पतरातू में बैठक की। इसमें द्वितीय मतदाता सूची पुनरीक्षण कार्यक्रम की समीक्षा की। भारत निर्वाचन आयोग के दोनों अफसरों ने सभी जिलों के जिला निर्वाचन पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि युवाओं, दिव्यांगजनों, महिलाओं, पीवीटीजी वर्गों को मतदाता सूची में पंजीकृत करने के लिए विशेष जागरूकता अभियान चलाए। विश्वविद्यालयों और कॉलेजों के शत प्रतिशत छात्रों का मतदाता सूची में पंजीकरण करवाने के लिए सभी जिले प्रभावी पहल करें। आयोग के वरीय पदाधिकारी की ओर से बीएलओ और मतदाताओं के बीच समन्वय बढ़ाने की दिशा में कार्य करने की जरूरत पर बल दिया गया। सभी जिला निर्वाचन पदाधिकारियों को निर्देश दिया गया है कि वे राजनीतिक दलों के साथ नियमित अंतराल पर बैठक करते रहे और उनके द्वारा बताए गए बिंदुओं पर समुचित कार्रवाई करने के साथ साथ उन्हें नियमित रूप से संबंधित अद्यतन जानकारी प्राप्त करना सुनिश्चित करें। राज्यपाल ने विधि व्यवस्था पर जताई चिंता, सीएम को पत्र। झारखंड में विधि व्यवस्था के बिगड़ते हालात को लेकर राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने चिंता जताई है। राज्यपाल ने इसको लेकर मुख्यमंत्री Hemant Soren को पत्र लिखा है। साथ ही गृह मंत्रालय भारत सरकार को भी पत्र की प्रति भेजकर हालात से अवगत कराया है। मुख्यमंत्री को लिखे पत्र में राज्यपाल ने स्पष्ट कहा है कि कानून व्यवस्था की स्थिति सुधारने और अपराधियों के मन में डर पैदा करने के लिए ठोस कदम उठाने की जरूरत है। राज्य में विकास और किसी प्रकार के निवेश के लिए कानून व्यवस्था का सुदृढ़ होना सबसे पहली जरूरत है। अपने पत्र में राज्यपाल ने कुछ प्रमुख आपराधिक घटनाओं का उल्लेख करते हुए उन्होंने मुख्यमंत्री से अनुरोध किया है कि आप इस बिगड़ती स्थिति की तत्काल समीक्षा करें और जिम्मेदारी तय करें ताकि कानून और व्यवस्था तंत्र सतर्क रहे और ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति न हो। उक्त उल्लेखित केवल प्रमुख घटनाएं हैं। मुख्यमंत्री Hemant Soren आज 1500 पीजीटी शिक्षकों को सौंपेंगे नियुक्ति पत्र। झारखंड के 1500 स्नातकोत्तर प्रशिक्षित अभ्यर्थियों को मुख्यमंत्री Hemant Soren शुक्रवार को नियुक्ति पत्र देंगे। नियुक्ति पत्र वितरण समारोह धुर्वा के प्रभात तारा मैदान में दोपहर बारह बजकर तीस मिनट से होगा। पीजीटी के सात विषय हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी, अर्थशास्त्र, वाणिज्य, गणित व इतिहास के अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे। बता दें, इससे पहले तत्कालीन मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने 7 मार्च को शहीद मैदान में 1020 पीजीटी अभ्यर्थियों के बीच नियुक्ति पत्र वितरण किया था। शुक्रवार को होने वाले समारोह में वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव, श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता और शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम विशिष्ट अतिथि के रूप में मौजूद रहेंगे।
जेएमएम का आरोप, फिर सरकार अस्थिर करने की साजिश। झामुमो ने केंद्र सरकार और भाजपा पर अब चुनाव आयोग के जरिए राज्य सरकार को अस्थिर करने का आरोप लगाया है। झामुमो महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने गुरुवार को पार्टी कार्यालय में पत्रकार वार्ता के दौरान कहा है, जिस प्रकार से चुनाव आयोग की टीम Jharkhand आई है और बैठकें कर रही है, उससे साफ है कि राज्य के पदाधिकारियों में भ्रम और भय पैदा करने का प्रयास किया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand में धार्मिक, सांस्कृतिक और भौगोलिक दृष्टिकोण से छठ तक चुनाव संभव नहीं है। आखिरकार भाजपा को किस बात का डर है? पूरे देश में हर राज्य के विधानसभा चुनाव का शेड्यूल बना हुआ है, इसमें केंद्र सरकार क्यों छेड़छाड़ करना चाह रही है? समय पूर्व चुनाव से क्या हासिल होगा, इसका जवाब भाजपा को देना चाहिए। रांची में अब रात में भी दिन जैसी पुलिस जांच। राजधानी की सुरक्षा के लिए 200 अतिरिक्त जवानों को लगाया गया है। रांची डीआईजी और एसएसपी के आग्रह पर पुलिस मुख्यालय के द्वारा चार इको कंपनी राजधानी को दिया गया है। इसमें कुल 200 जवान शामिल है। ये जवान रांची में एंटी क्राइम चेकिंग करेंगे। रांची रेंज के डीआईजी अनूप बिरथरे ने बताया है कि रांची में अक्सर फोर्स की कमी रहती है। कभी ट्रेनिंग तो कभी दूसरे कामों में व्यस्त रहने की वजह से कानून व्यवस्था की स्थिति को संभालने में कई तरह की दिक्कतें आती है। ऐसे में पुलिस मुख्यालय की तरफ से राजधानी के आउटर की सुरक्षा और रात्रि में विशेष चेकिंग अभियान के लिए फोर्स उपलब्ध कराया गया। डीआईजी अनूप बिरथरे ने बताया है कि अब चेकिंग के दौरान लापरवाही बरतने वाले पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई होगी। जेएसएससी पेपर लीक मामले में आरा से सरगना गिरफ्तार। Jharkhand में जेएसएससी सीजीएल पेपर लीक मामले में बिहार के आरा से सरगना अमन सिंह को गुरुवार को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। पूछताछ के क्रम में अमन सिंह के द्वारा अपने गिरोह का खुलासा करते हुए कई अहम जानकारियां दी गई है। साथ ही परीक्षा में पेपर लीक करने की बात स्वीकार की है। अमन सिंह के पास से बरामद मोबाइल में जेएसएससी सीजीएल परीक्षा सहित कई अन्य परीक्षाओं के अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र, एकेडमिक दस्तावेज और परीक्षा में कदाचार कराने के एवज में कई ट्रांजैक्शन डिटेल भी प्राप्त हुए हैं। अमन सिंह द्वारा Jharkhand सीजीएल परीक्षा पेपर लीक मामले में शामिल अन्य कई लोगों की संलिप्तता संबंधित जानकारी उपलब्ध कराई गई है। पुलिस के अनुसार जिनके विरुद्ध साक्ष्य जुटाकर आगे कार्रवाई की जा रही है। Jharkhand में डेंगू का डंक, खूंटी में बत्तीस तो जमशेदपुर में आठ मरीज मिले। Jharkhand में मानसूनी बारिश ने अपना विकराल रूप धारण भी नहीं किया है कि डेंगू ने दस्तक दे दी है। राज्य के दो जिले खूंटी में बत्तीस और जमशेदपुर में आठ मरीज की पुष्टि हुई है। खूंटी में बीते एक माह 10 जून से 11 जुलाई तक में बत्तीस मरीज मिल चुके हैं। इनमें से 18 मरीज स्वस्थ होकर घर लौट चुके हैं, जबकि 14 मरीज अभी इलाजरत हैं। विभाग ने सभी मरीजों की स्थिति सामान्य बताया है, उपचार जारी है। जमशेदपुर का उपायुक्त ने सभी सरकारी और निजी अस्पतालों को डेंगू के लिए दो बेड सुरक्षित रखने का निर्देश दिया है। सिविल सर्जन को जांच के लिए पर्याप्त किट उपलब्ध कराने की भी हिदायत दी गई है।
किसानों को लाभ पहुंचाना प्राथमिकता दीपिका। कृषि मंत्री दीपिका पांडे ने गुरुवार को Jharkhand राज्य सहकारी लाह क्रय विक्रय एवं अपहरण संघ समिति के सिंदरौल नामकुम स्थित लाह कारखाना का भ्रमण किया। इस दौरान उन्होंने झास्को लैब्स द्वारा संचालित लाह कारखाना एवं प्रशिक्षण गतिविधियों में भी सुधार लाने और लाह आधारित उत्पादों के विपणन के लिए क्रेता विक्रेता सम्मेलन, संस्थागत विपणन के लिए कंपनी संस्थाओं के साथ एकरारनामा करने का निर्देश दिया है। यह भी कहा है कि कारखाना में स्कूल और कॉलेज के छात्रों को भ्रमण कराकर उन्हें लाह उत्पाद एवं उसके परिसंस्करण की जानकारी दे। उन्होंने झास्को लैब्स द्वारा संचालित विभिन्न गतिविधियों यथा प्राथमिक लाह परिष्करण इकाई, लैंक सीलिंग स्टिक उत्पाद की भी जानकारी ली है। इंटर में नामांकन नहीं लिए जाने पर आरयू में प्रदर्शन। आरयू के कॉलेजों में इंटरमीडिएट के नए सत्र में नामांकन शुरू कराने की मांग को लेकर युवा आजसू के सदस्यों ने गुरुवार को विश्वविद्यालय के प्रशासनिक भवन में तालाबंदी कर दी है। आजसू सदस्यों के साथ अन्य छात्र छात्राओं ने इस दौरान जमकर नारेबाजी की। आजसू के सदस्यों ने विश्वविद्यालय के पूरे प्रशासनिक भवन को खाली करवाकर ताला बंद लगा दिया। वहीं तालाबंदी और विरोध प्रदर्शन पाँच घंटे तक चला है। बता दें, अंगीभूत कॉलेजों में नामांकन शुरू कराने की मांग को लेकर गुरुवार सुबह में ही विद्यार्थी आरयू मुख्यालय पहुंचे। नामांकन नहीं शुरू किए जाने पर नारेबाजी करने लगे। इसके बाद सबसे पहले मुख्य गेट पर तालाबंदी कर दी गई। लगातार विरोध प्रदर्शन के बीच दोपहर बाद विश्वविद्यालय के पदाधिकारियों ने सदस्यों को वार्ता के लिए बुलाया है। रांची के खेलगांव में सेना भर्ती रैली 26 जुलाई से। खेलगांव फुटबॉल मैदान में 26 जुलाई से 10 अगस्त के बीच सेना भर्ती रैली का आयोजन किया जाएगा। सेना भर्ती रैली में बड़ी संख्या में राज्य भर से युवा आएंगे। इस दौरान विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए जिला प्रशासन ने कई कदम उठाए हैं। दंडाधिकारियों और पुलिस पदाधिकारियों को दो पालियों में प्रतिनियुक्त किया जाएगा। पहली पाली में पदाधिकारी रात 12 से 8 बजे तक और दूसरी पाली में सुबह 8 से शाम 4 बजे तक तैनात रहेंगे। सभी प्रतिनियुक्ति दंडाधिकारियों को निर्धारित समय अवधि में अनिवार्य रूप से उपस्थित रहकर विधि व्यवस्था के संधारण में निदेशक भर्ती बोर्ड से समन्वय स्थापित करते हुए अपने कर्तव्य एवं दायित्व का निर्वहन करने का निर्देश दिया गया। वहीं नगर निगम के अपर नगर आयुक्त को भर्ती कार्यक्रम के क्रम में प्रतिदिन पानी की उपलब्धता सुनिश्चित कराने के साथ चलंत शौचालय एवं प्रतिदिन शौचालयों की साफ सफाई का निर्देश दिया गया है। अमन साहू का शूटर गुमला से गिरफ्तार। अमन साहू गिरोह के शूटर को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। रांची पुलिस की एक टीम ने शूटर को गुमला जिले से गिरफ्तार किया है। उसे दुंदुरिया बैंक कॉलोनी से गिरफ्तार किया गया। बता दें, अमन साहू गिरोह के शूटर को बृहस्पतिवार की देर रात गुमला से गिरफ्तार किया गया। उसे गिरफ्तार करने के लिए रांची से पुलिस की एक टीम यहां आई थी।
रांची पुलिस को पता चला कि शूटर शादी समारोह में शामिल होने के लिए गुमला आ रहा है। इसी दौरान टीम उसका पीछा करते हुए गुमला पहुँची। गुमला पहुँचने के बाद रांची पुलिस ने गुमला ज़िले के पुलिस की मदद से दुंदुनिया बैंक कॉलोनी से शूटर को गिरफ़्तार कर लिया है। Hemant Soren युवाओं को दिया धोखा, पाँच लाख रोज़गार वादा था झूठा। जामताड़ा के नाला प्रखंड में अभिनंदन सह विजय संकल्प सभा का आयोजन किया गया। इस दौरान नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी और बीजेपी नेता सीता सोरेन भी मौजूद रही। अमर बाउरी ने लोकसभा चुनाव में नाला विधानसभा में बढ़त दिलाने के लिए कार्यकर्ताओं का आभार जताया है। अमर बाउरी ने राज्य सरकार को भ्रष्टाचार में लिप्त बताया। अमर बाउरी ने Hemant Soren पर निशाना साधते हुए बोला है कि चुनाव के समय यही Hemant Soren थे जिन्होंने पाँच लाख युवाओं को उन्नीस सौ बत्तीस खतियान के आधार पर नौकरी देने, नौकरी नहीं मिलने तक बेरोजगारी भत्ता देने का वादा किया था, लेकिन सत्ता में काबिज होने के बाद सारे वादे भूल गए। शिव भक्तों के लिए बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश से स्पेशल ट्रेन। विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेला 22 जुलाई से शुरू हो रहा है। लाखों शिव भक्त बाबा बैद्यनाथ का जलाभिषेक करने के लिए देवघर आएँगे। भक्तों की सुविधा के लिए भारतीय रेलवे हर साल विशेष ट्रेन चलाता है। इस बार भी बिहार, बंगाल और उत्तर प्रदेश से स्पेशल ट्रेन चलाई जाएगी। स्पेशल ट्रेनें बिहार के सुल्तानगंज और जसीडीह दोनों के लिए चलाई जाती है। बता दें, सुल्तानगंज के लिए चलने वाली ट्रेन के बारे में जानकारी देंगे, जिसमें गोरखपुर, गया और दानापुर से भी श्रावणी मेला स्पेशल ट्रेन चलाई जाएगी। इसके साथ ही कुछ ट्रेनों का भी विस्तार किया जा रहा है ताकि सुल्तानगंज से देवघर तक की पैदल यात्रा के बाद कांवरियों को अपने घर जाने में असुविधा न हो। भारतीय रेलवे का कहना है कि हर साल कांवरियों की सहूलियत के लिए ट्रेनें चलाई जाती है, इस बार भी चलाई जाएगी। दिव्यांगों के लिए रांची में खुलेगा पूर्वी भारत का पहला विश्वविद्यालय। रांची में दिव्यांगों के लिए विशेष विश्वविद्यालय की स्थापना होगी। यह पूर्वी भारत का पहला ऐसा विश्वविद्यालय होगा जहां दिव्यांगों को उच्च शिक्षा का अवसर प्राप्त होगा। बता दें, पूर्व मुख्यमंत्री सह उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग के मंत्री चंपाई सोरेन ने इसे लेकर जल्द ही प्रस्ताव कैबिनेट में लाने के निर्देश दिए हैं। मंत्री गुरुवार को विभाग की योजनाओं की प्रगति की समीक्षा कर रहे थे। दिव्यांग विश्वविद्यालय एक ऐसा शैक्षणिक संस्थान होगा जिसमें दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए उनकी जरूरतों के हिसाब से शिक्षा की विशेष व्यवस्था रहेगी। वहां उनके लिए विशेष कोर्स तथा शैक्षणिक उपकरणों का इंतजाम रहेगा। इसके अलावा विभाग द्वारा न्योत्थान छात्रवृत्ति योजना का भी प्रस्ताव रखा गया है। संताल को मुर्शिदाबाद बनाने की तैयारी बाबूलाल मरांडी। गुरुवार को जामताड़ा के नाला प्रखंड क्षेत्र स्थित भंडार बेड़ा मैदान में भाजपा के बूथ स्तरीय कार्यकर्ता अभिनंदन सह विजय संकल्प सभा का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में झारखंड विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष और भाजपा नेता अमर बाउरी शामिल हुए।
इस दौरान उन्होंने प्रदेश की हेमंत सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने राज्य सरकार पर जुबानी हमला करते हुए कहा है कि आदिवासियों के हित के नाम पर बनी हेमंत सरकार में अब तक आदिवासियों को भगाने और उनकी जमीन पर कब्जा करने के मामले ही सामने आ रहे हैं। इसी का परिणाम है कि साहेबगंज स्थित सिद्धू कान्हू की जन्मस्थली भोगनाडीह में अब 40 की जगह सिर्फ छह आदिवासी परिवार ही घटकर रह गई है। अमर बाउरी ने कहा है कि पश्चिम बंगाल की तरह तुष्टीकरण की राजनीति Jharkhand में भी चल रही है। एक साजिश के तहत पश्चिम बंगाल से सटे संताल परगना क्षेत्रों को मुर्शिदाबाद बनाने की तैयारी चल रही है। संताल की बदल रही डेमोग्राफी से आदिवासी समाज और हिंदुओं को अस्तित्व पर खतरा मंडरा रहा है। बीडीओ सीओ को कुर्सी से उतार देंगे मंत्री इरफान। सरकारी ऑफिस में फटे कुर्ता पहनकर गए गरीब को कुर्सी पर बैठाकर उसकी समस्या का समाधान नहीं किया तो ऐसे बीडीओ सीओ और अन्य अधिकारियों को कुर्सी से उतार दिया जाएगा। गरीब का काम नहीं करने वाले अधिकारी बख्शे नहीं जाएंगे। यह बातें ग्रामीण विकास मंत्री इरफान अंसारी ने कही है। वे गुरुवार को साहेबगंज मोड़ फकीरडीह में स्वागत समारोह को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि इरफान अंसारी नहीं, हर व्यक्ति मंत्री है। तीन माह का समय मिला है, कार्य चुनौतीपूर्ण है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी और मुख्यमंत्री Hemant Soren ने बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी है, जिस पर वह खरा उतरेंगे। वहीं इरफान अंसारी ने भाजपा पर हमला करते हुए कहा है कि भाजपा ने 18 साल में जितना काम नहीं किया था उतना काम अगले तीन माह में होगा। भाजपा के बहुत सारे लोग Jharkhand आ रहे हैं। आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत आए, गृह मंत्री आ रहे हैं और प्रधानमंत्री मोदी भी आएंगे।